फाइनली स्टार्ट हो चुका है FIDE World Rapid and Blitz Championship twenty twenty one, जो कि खेला जा रहा है Warsaw Poland में December छब्बीस से। पहले खेला जा रहा है रैपिड चैंपियनशिप, जो डिसाइड करेगा वर्ल्ड रैपिड चैंपियन को। इतना रेप्यूटेटेड इवेंट होने के साथ साथ इसका प्राइस फंड भी काफी ज्यादा है। रैपिड इवेंट का प्राइस फंड है three fifty thousand dollar, time control है fifteen minute plus ten second increment और ये थर्टीन राउंड स्विस टूर्नामेंट होने वाला है। बिना किसी देर के आज हम लोग पहले मैच की तरफ बढ़ेंगे, जिसमें alireza firouzja और nihal sarin का मुकाबला होगा। यहाँ पर firouzja ने गेम की शुरुआत की डी फोर, निहाल ने खेला D five, C four, queen's gambit, E six, knight F three, knight F six और firouzja ने डिसाइड किया जी थ्री यानी कि कैटलान खेलने का, जो कि इस वक्त काफी पॉपुलर है। Bishop E seven, bishop G two और यहाँ पर दोनों प्लेयर रेस्पेक्टिवली कैसल करते हैं। निहाल यहाँ पर कैप्चर करते हैं सी फोर पर और ये कैप्चर करने के बाद ये कैटेलान ओपन हो जाता है, इसलिए उसको ओपन कैटेलान कहते हैं। क्वीन सी टू इस पॉन को अटैक करते हुए बी फाइव, और अगर आप यहाँ पर एक्साइट हो रहे हैं नाइट को लेकर तो ये knight E five move block कर देता है इस रुक को अटैक करने से, इसलिए हमारे गेम में ए फोर खेला जाता है। अगर आप कैप्चर कर लेंगे तो रुक कैप्चर ए फोर के बाद, या फिर रुक कैप्चर नहीं, पहले हम लोग नाइट ई फाइव खेल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर नाइट के आने के बाद यहाँ पे रुक टेक्स ए फोर, ये पॉन हैंगिंग है और आपके पोजीशन में काफी वीकनेस है, इसलिए हमारे गेम में खेला जाता है B four, knight F D two, knight D five, इस रुक को बचाते हुए knight take C four, C five, centre खोलते हुए डी टेक सी फाइव और बिशप ए सिक्स, इस बिशप को इस डायगोनल पे डेवलप करते हुए नाइट रिट्रीट करता है ई थ्री पर, नाइट डी सेवन और यहाँ पर एक पेयर ऑफ नाइट एक्सचेंज होते हैं और firouzja पुश करते हैं सी सिक्स, रुक आता है सी एट पर इस पॉन को पिन करते हुए और बिशप एफ फोर। अगर आप केयरफुल नहीं है और रुक ई एट खेल देंगे तो सी सेवन मूव क्वीन को ट्रैप कर लेता है। यहाँ पर आपको एक्सचेंज डाउन होना पड़ेगा और ये पोजीशन वाइट के लिए आराम से विनिंग हो जाएगी। इसीलिए हमारे गेम में रुक सी एट के बाद बिशप एफ फोर और नाइट सी फाइव, रुक आता है सेंटर में, यहाँ पे निहाल पुश करते हैं D four, H four, H six और बिशप एफ थ्री, अपने बिशप की पोजीशन बढ़िया करते हुए रुक ई एट और अपने लास्ट माइनर पीस को गेम में लाते हुए D three, E takes D three, bishop takes D three. अब हमारी क्वीन पर अटैक है तो क्वीन आती है सी वन पर, बिशप एफ एट और इसके साथ आप देखिए यहाँ पर निहाल के ये सारे पीसेस लास्ट रैंक पर है। यहाँ तक एक गेम खेला गया था ट्वेंटी ट्वेंटी में बिटवीन वॉल्टर स्टेगर और वैगनर रिचर्ड्स। उस गेम में यहाँ पर सी सेवन खेला जाता है, लेकिन यहाँ पर पहला न्यू मूव है पोजीशन में रुक ई वन और इसी के साथ हमारे पास एक कंप्लीटली न्यू गेम है। क्वीन आती है एफ सिक्स पर, यहाँ पर एक पेयर ऑफ रुक्स एक्सचेंज होते हैं, व्हाइट पुश करता है अपने पॉन को, रुक सी एट, क्वीन ई वन और बिशप भी एक्सचेंज हो जाते हैं यहाँ पर जल्दी।
रुक आता है ओपन फाइल पर, ये रुक कैप्चर करता है पॉन को, क्वीन चेक देती है, किंग सेफ रहता है। फिर से क्वीन आती है यहाँ पर एक ट्रैप लगाते हुए। अगर आप ए फाइव खेल देंगे तो यहाँ पर simply knight B three move winning है। आप नाइट कैप्चर करेंगे तो rook takes rook, queen takes rook और उसके बाद यहाँ पर सिंपली एक पीस अप हो जाएगा वाइट। इसीलिए क्वीन ई थ्री के बाद बिशप एफ फाइव पर जाता है, A five, knight E six, rook takes rook, queen takes rook और knight B three. Queen C four पर जंप करती है तो हमारा किंग जी टू पर आता है, या इस पर लास्ट रैंक पर चेक नहीं दे सकते, और ब्लैक अपना किंग यहाँ से इस डायगोनल से हटाता है, नाइट डी टू, और यहाँ पर इनवाइट करते हुए एक्सचेंज के लिए firouzja एक्सेप्ट करते हैं। और इसके बाद आप जो देखिए एंड गेम है हमारे पास, वो माइनर पीस एंड गेम है जो कि ड्रॉन है। यहाँ पर फाइनली बिशप एक्सचेंज होने के बाद हमारे पास knight and pawn end game है। इसमें जनरली प्लेयर्स करते क्या है कि फ्लैंक पर पास पॉन क्रिएट करते हैं और नाइट या किंग को सेंटर में रख देते हैं। हमारे गेम में पहले किंग को एक्टिवेट किया जाता है, E five, knight E four, knight B three, और यहाँ पर आप देखिए firouzja ने अपने एक पॉन को फ्लैंक पर फिक्स कर दिया है। King E six, G four, king D five पर आता है, नाइट जी थ्री, और यहाँ पर एक और पॉन फिक्स हो जाता है फिर firouzja का फ्लैंक पर, क्योंकि अब नाइट के लिए अगर ये दोनों पॉन्स में से एक भी स्टार्ट हो जाता है तो नाइट एक साथ दोनों को रोक नहीं सकता। नाइट डी फोर, यहाँ पर एफ फोर, तो पहले नाइट सी टू चेक और उसके बाद यहाँ पे कैप्चर किया जाता है। अगर आप नाइट कैप्चर कर लेंगे तो simply F takes G three और इस पॉन को आप रोक नहीं सकते क्योंकि आप इस मैजिकल स्क्वायर में नहीं हैं, इसीलिए नाइट एफ फाइव। अब इस पॉन को अटैक करते हुए firouzja अपने पास पॉन के लिए जगह बना रहे हैं। Knight D four, knight takes H six, king centre में आता है और इसके बाद नाइट रिट्रीट करता है, चेक दिया जाता है और इसके बाद अभी भी पोजीशन इक्वल है। कुछ मूव और चेक दे दिया जाता है, वाइट अपने पॉन को पुश करता है, एफ थ्री चेक, किंग यहाँ पर आता है और यहाँ तक पोजीशन एकदम इक्वल थी। यहाँ पर आपको सिंपली खेलना था बी थ्री और उसके बाद ये किंग को आप ज़्यादा जगह नहीं दे रहे आने को। यहाँ पे दोनों प्लेयर थोड़ी देर ग्राइंड करते हैं और इक्वल पोजीशन रहती है। लेकिन हमारे गेम में हुआ क्या, nihal ने खेला किंग सी फोर जो कि ब्लंडर था। यहाँ पर firouzja को टाइम मिला अपने किंग को अंदर लाने का। देखिए क्योंकि ये नाइट ब्लॉक कर रहा है इस पॉन को, तो अब धीरे धीरे किंग इस नाइट को हरास करेगा। यहाँ पर ये नाइट आता है डी थ्री पर, may be knight E four भी खेला जा सकता था। यहाँ पर B three, king F four, knight पीछे जाता है, उसके बाद H seven, king takes A six, king F five, king B five, king F six, king C four. अगर आप यहाँ पर कैप्चर कर लेंगे तब पर भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पे पहले firouzja कोई रिस्क नहीं ले रहे हैं, वो इस पॉन को ब्लॉक करते हैं।
यहाँ पे वो भी ट्राई किया जाता है निहाल की तरफ से, लेकिन क्योंकि किंग जी सिक्स सेवन के बाद अब इस नाइट के पास जगह नहीं है, इसलिए यहाँ पे निहाल लॉस्ट है। यहाँ पे king E three last try है, लेकिन नाइट एच वन के बाद यहाँ पर निहाल ने रिजाइन कर दिया और इसी के साथ firouzja की काफी शानदार विक्ट्री थी निहाल के अगेंस्ट। हम लोग रेडी रहने वाले हैं nihal वर्सेस मैग्नस और firouzja वर्सेस मैग्नस के लिए। तब तक के लिए बाय।